दोस्तों आज है आपको बता हुआ कि आप अपने घर में ही जुआरे वीड ग्रास कैसे लगा सकते हैं इस तरीके में खास बात यह है कि इसमें किसी मिट्टी रेट या पत्थर का इस्दिवाद नहीं किया गया है इस तरीके में हम बगेर मिट्टी के जोरा लगाएंगे नमस्कार आपका नियर्ट को और्गैनिक पर स्वागत है यहां पर आपको घर की छत पर गार्डिनिंग करने संब्दित कई आईडियास टिप्स कम जगा में सब्दी केसे लगाएं कम लोग में कैसे सब्दी लगाएं इन सबी से संब्दित विश्यों पर जानकारियां मिलेंगी आपको घर पर ही ज्वारे लगाने के लिए आटा छानने वाली छनली की ज़र्वत पड़ेगी इस तरीके से ज्वारे एक बिल्गास लगाने में हम किसी मिट्डी या और किसी चीज का व्योग नहीं कर रहे हैं हम सबी आटा छानने वाली छनली में ही ज्वारे या बिल्गास लगाएंगे चलिए देखते हैं कि यह तरीका आप अपने घर में केसे इस्तिमाल कर सकते हैं किसी पेन में किसी भी किस्म का गेहूं ले लीती है गेहूं को फिर अच्छी तरह से रगड के धुएं यही प्रक्रिया आप दो या तीम बार दोराएं गेहूं को अच्छी तरह साफ पर रहा इसलिए जरूरी है क्योंकि उसमें जो मिट्टी या धून के कणहें अच्छी तरह धुल्डाएं और गेहूं को धुने के बार रात भर के लिए रख दीजिए फिर अगले दिन उस पानी को फेक दीजिए और दोबारा फिर गेहूं को धुएं यह प्रक्रिया दो वार करें इसके बार आटा च्छानने की जो छल्नी है उसको ले ली जिए और अब हमें जो राप भर विगोए हो गेहूं थे उसको इस छल्नी में डालना है हम जो जुआरे उगाने वाले हैं वो सहत के लिए बहुत ही अच्छे रहते हैं और इससे अपना इम्म्यून सिस्टम कापी अच्छा हो जाता है और यह कई रोगों में मदद करता है गेहूं को अच्छी तरह से फैला लीजिए इसके बाद गेहूं को फिलाने के बाद आप एक कपड़ा लीजिए सूती कपड़ा होता अच्छी बात है क्योंकि वो पानी को अच्छी तरह सोपता है एक कपड़ा लीजिए सूती और उसको भिगा कर एक प्लेट में रख दीजिए कपड़ का अप्छी तरह सो फैलाके प्लेट में रख दें उसके बाद जो च्छलनी में हमने रिगवे हुए ग्यहूं रखे थे उसको प्लेट में रख दें और इसके बाद एक सूखे कपड़े से उस प्लेट को और च्छलनी को धग दें ताकि उसमें पानी वाप्षिक रत ना हो अगले दिन हम देखेंगे जैसा आप आप वीडियो में देख रहा है इसमें ग्यहूं में अंकुरण होने लगा है हमें दिन में दो बार ग्यहूं में पाली का स्प्रे करना है कपड़ों में भी और ग्यहूं में भी कि दो दिन बार बात आप देख रहे हैं इसके अंकुरण काफी बढ़ गया है लगभग आधे इसके हो गया है अब हमें इसमें नियवरुसार पानी का स्प्रे करना है छलनी में भी और वीचे कपड़ों पर भी हमें पानी का स्प्रे करना है तीन दिन बार आप देख रहे हैं जो अन्पूरित गयहूं है उसमें कुछ हलका सा हरापन भी आना शुरू हो गया है और इसकी जोआरे की बड़त कापी अच्छी है हमें दिन में दो बार पानी देना है छलनी में भी और कपड़ों में भी जिसा आप देख रहे हैं कपड़ों में गिहूं की जड़ें दिखाई दे रही है और जब तक एक लेवल तक ये जोआरे बड़े ना हो जाए आप उसको छलनी को और प्लेट को कपड़े से ढख कर रखिए आप जैसा कि मैं देखा है मैंने कपड़ा हटा दिया है और जो अंखुरन है वो करीब एक इन से ज़्यादा हो गया है और कुछ आपको ज्वारे ये गेहूं के अंकुरन हरे भी दिखाई दे रहे हैं आप रोजाना सोबे और शाम पानी देते रहिए छलनी में भी और कपड़े में भी अब आप देख रहे हैं कि छे दिन बाद कि काफी हरा हो गया गेहूं और इसकी बालियां काफी बड़ी हो गई है य अभी भी ये पुली तरह तयार नहीं हुआ है इसके लिए हमें कुछ और इंत्यार करना पोड़ेगा एक छे दिन बाद आप देख रहे हैं कि काफी बड़ा हो गया है यहूं के ज्वारे पर अभी भी खाने के तयार नहीं है आप इसमें पानी देते रहें छली में भी प्ल अभी एक दो दिन में खाने के लिए तयार हो जाएगा जैसा आप अभी देख रहे हैं यह काफी अच्छा दिख रहा है और यह तरीका बहुत ही अच्छा है बगर मिट्टी के गेरिव के ज्वारे लगाना आप इसको घर के अंदर भी लगा सकते हैं और मेरा कहना कि आप इ पास खिड़की हो घर में उसके पास रख दीजिए ताकि इसमें अच्छी दूप पड़ जाए सुबह वाली तो बहुत अच्छा है और जिसा देख रहे हैं आप यह हूं अब लगभग तयार हो चुका है और इसको केंची के मदद से आप साथवे आठवे दिन काट दीजि दुबारा जौआरे ले सकते हैं बस आपको इसमें सुबह शाम पानी देना है यही प्रिक्रिया आप इससे आप जौआरे दो या तीन बार ले सकते हैं अब आप चाहिए उसका जूस बनाइये यह किसी भी फालो के जूस के साथ दे सकते हैं के यज्यी कई मुझेतार गाइडिंग टिप्स ए इडिद्फ और झछ आयुडS और कम जगाल में सबची लगाने के तरीक गमले में सबची लगाने के तरीके झानकारियiden Karyur करने के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि अभी सब्सक्राइब करने से हर महिने दो से तीन नई वीडियो आपके पास इन्हें पहुंच जाएंगे और साथ ही सब्सक्राइब करना प्री है इसे बेज जिजक होके अभी सब्सक्राइब करें और नए वीडियो सबसे पहले पाएं ये वीडियो कैसा लगा इस वीडियो को लाइप कीजिए और अगर आपके पास कोई सवाल हो तो नीचे जाकर कमेंट कीजिए और अगर आपका कोई परिशित काटनिंग में बुची रखता हो तो उससे ये वीडियो शेर करना ना भूले जन्यवाद फिर मिलेंगे किसी नई जनकारी के साथ झाले के साथ झाले के दो कर दो पर्क दो लागर जनकार के साथ कोई पहला हो झाले के साथ झाल झाल